Hello guys, finally a very good news from the institute. ये जो बुरा दौर चल रहा है, इमरान खान साहब और ऋषि कपूर साहब, ये बड़े-बड़े दो एक्टर हमने खो दिए दो दिन में, और इसके बीच में कहीं एक अच्छी न्यूज हमें मिल गई। A big thanks to CMA Institute from me and my, uh, family of students, right guys? तो, uh, कहीं ना कहीं एक अच्छी खबर हमें मिल गई आज। और देखिए गाइस, उन्होंने बोल दिया कि आपकी जो एग्जाम है वो एग्जाम 20 जुलाई या उससे आगे स्टार्ट हो गया, राइट। अभी तक स्केड्यूल एग्जाम का नहीं आया, schedule they will announce soon on website, आप इंस्टीट्यूट के वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। अब आप ये सोचने पे मत लगो कि सर 20 जुलाई को भी क्या एग्जाम होगी, ये सिचुएशन अगर ऐसी पैंडेमिक सिचुएशन रही तो। गाइस ये सब चीजों में अभी सोचने का वक्त नहीं है। हमारे लिए अच्छी खबर चाहिए थी, हमें वो मिल गई। स्टूडेंट्स फ्रेंड, ये आप एक अपॉर्चुनिटी समझो। अगर आप सिर्फ पास होना चाहते थे तो अब आप रैंक लाने की कोशिश करो। ये सब भूल जाओ कि अब क्या होने वाला है, कैसे होगा, क्या होगा, रिजल्ट कब आएगा, ये सब चीजें मत सोचो। अब आप इस अपॉर्चुनिटी को एक, अ, बहुत अच्छे रिजल्ट में कन्वर्ट करवाओ, राइट। तो आई रिक्वेस्ट यू ऑल कि आपकी पढ़ाई जैसे चल रही थी वैसे ही चलने दो। ऐसा समझो कि आपको ये बोनस डेज मिल गए रिवीजन के लिए। हमेशा याद रखना, जिसके सर पे बोझ होता है वो हमेशा आगे बढ़ता है। आपने देखा होगा रेलवे स्टेशन पे कुली रहता है तो कुली के सर पे बोझ होता है तो हमेशा अपने से आगे चलता है, और जिसका लगेज होता है वो पीछे रहता है। तो आपके सर पे उतना ही बोझ रहने दो जितना पहले एग्जाम का था। एज if exam अभी टाइम पे होने वाली है, उतनी ही जोर शोर से आप पढ़ाई कीजिए। Guys I am sure you will be rock in this exam. ये एक अपॉर्चुनिटी है कि आप जो आपको 40-45 डेज एक्स्ट्रा मिलेंगे वो 40-45 डेज में आप खुद को प्रूव करोगे और paper solving, past exam papers, ये सब देख के चले जाओ। अब तो ऐसा होना चाहिए कि आर या पार वाली सिचुएशन ही नहीं चाहिए, सीधा पार वाली सिचुएशन चाहिए। And I am sure guys आप लोग ये पक्का करोगे। मेरी एक और दरख्वास्त है आपसे, कमेंट बॉक्स में आप जरूर इंस्टीट्यूट को थैंक्स कीजिएगा, क्योंकि उन्होंने हमारी रिक्वेस्ट सुनी और रिक्वेस्ट सुन के ये सब किया। Guys ultimately institute is parents of all the students, वो हमारी केयर नहीं तो क्या करते, राइट। तो again I would like to thank a CMA institute जो उन्होंने बहुत अच्छा स्टेप लिया Covid-19 को देखते हुए। And all the best to you guys. आपको कोई भी दिक्कत है तो डेफिनेटली एग्जाम के लिए कोई भी आपको दिक्कत है तो definitely you can contact me at any time. Thank you, thank you so much.